यवतमाल भारत के महराष्ट का वो जिला जो किसानों की आपदाउं का परियाय बन चुका है एक तरफ से चाही का भाव तो दूसरी ओर सूखे की मार जानकारी के आभाव से बढ़ती लागत और घर्टी पैदावार के बोश से कर्ज में डूपता किसान और इनसे भी उपर कपास की फसल पर एक ऐसे कीट का प्रकोप जिसकी रोगधाम में किसान अपने आपको असमर्द पाता है ऐसी विकट परिस्थितियों में भारत के एक विख्यात क्रिशी विश्विद्याले प्रदेश क्रिशी विभाग वद्देश के प्रमुक क्रिशी रसाइन निर्माता ने मिलकर महराश्ट में की एक पहल क्या रहा इस प्रयास का परिणान जानिये यवत माल और अकोला के किसानों की कहानी उन्हें की जुबानी पहले द्यान में आया हो अट्यक जो आया था बोंड अच्छी दिख रहे थे फिर बाद में देखा तो जब कपास फुटने का टाइम आया तभी ख्याल में आया तब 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 टलक टाइम निकल गया था कुछ भी करने सकते द्या पून मेरे को अईसा धक्का था कि अगर ये साल में तो इत्ती बोंड है और अगले साल किती आएंगी इस वज़े से माई लगाने वाला नहीं था पहले जो हमारा बोले तो नियोजन वरोबर नहीं था लोग कौन से टाइम में कौन सा आउसे दी मारने का यह हमको मालूम नहीं था पिछले साल का जो नुकसान हुआ इसके वज़े से मैं इस साल कपास की खेती करने की अईसा सोच रहा था मैं पूरा स्वयबिन डालने का शुरुआत में गुलाबी सुन्डी के प्रकोप से भैभीत किसान इस प्रोग्राम के बारे में हताश वन नुरुसा ही दिखे यहां तक कि वो भविश में कपास की खेती करने से भी कत्रा रहे थे लेकिन हमारे गाव में वो पंजाबरा खुरुशी विद्धेपिट वाले और यूपियल वाले वो दोनों दोनों यह आये थी समझो हमने अकुला डिस्टिक में कवल खेड गोंबाशे करके एक विलेज है और यवत्मा डिस्टिक में साहिखडा विलेज एसे दो विलेज है अजितने भी कास्तिकार आते हैं उनका हमने सिलेक्शन किया है यह जो विलेज है साइखेडा खुर्द इस विलेज को हमने पहले सेलेक्ट किया था कि ऐसा यह गाव सेलेक्ट किया जाए जिसमें पिंग बोल वांका नियंतरन बड़ा डिफिकल्ट हो गया था लास्ट येर उन्होंने हमारे को प्रस्वान किया कि तुम लगाव का पास बाकी हम देख लेंगे जो गुलाभी बूंड़ी आने आने वाली है उसको हम प्रतिबंदक उपाय करेंगे उस पर कुछ ना कुछ सो इसलिए इस गाओं को सेलेक्ट किया था कि किस तरीके से यहां पर हम सारी जो टेक्नॉलिजीज हैं जिनके ओपर युनिवसिटी ना अलरेडी काम किया हुआ है उनको किस तरीके से हम सारी टेक्नॉलिजीज को जोड़ें और किस तरीके से हम युनिवसिटी के साथ और बॉल वाम को अच्छी तरह उस पे नियंत्रन कर सकते हैं जब यूपेल वाले शुरू में हमारे गाव में आये थे तो हमको मिले और बोले थे कि हमारी दवा यूज करो आपको हम एक स्प्रे पर सब कट्रोल करके बताते हैं तो हमको लगा कि यह हमको लेकर डूबेंगे तो द करन के लिए एकी क्रित कीट प्रबंधन के आवशकता है सबसे पहले हमने मेकैनिकल कंट्रोल को अपनाया इसमें पिछले वर्ष की फसल के अफशेशों को जलाना ज़रूरी है हमने गहरी चुताई कर जमीन के अंदर पड़े गुलाबी सुन्डी के प्यूपा को निश्क्रिये किया तीसरी चीज हमने डेल्टा ट्रैप के रूप में फेरमून को खेतों में लगवाया ये ट्रैप आपको बताते हैं कि खेत में गुलाबी सुन्डी आ गई है देल्टा ट्रैप दिये तो उसका इस्ता फाइदा हो गया कि जो नर्पतंग रहती हो नर्पतंग बहुछ से जो वो डेल्टा ट्रैप में चिपक के मर गए उसके वज़े से भी मेरे कू लग रहा के बोंड़ी का जो पादूर्बाह हो वी कम हो गया जैविक नियंत्रन के लिए हमने ट्राइको ग्रामा कार्स का उप्योग किया ये एक पैरास्टी टॉइड है जो गुलाबी सुन्डी के अंडों में अंडे देकर सुन्डी के अंडों को ही नश्ट कर देता है और फिर हमने रसाइनिक नियंत्रन का पालन किया जिसमें हमने अपनी विराट और उलाला को प्रमुक रसाइन के रूप में उप्योग किया कि एककट दूककट समझो अली दिखरी दी पहले निमार्क मारने के बाद भी तो मैंने विराट का या स्प्रेंगẜ करने का यह कि toi शुंठवाले ने बताया यह विराट मारने का करके। उन्होंने जो मारगद जर्शन किया यह जरैं कैसे फवार करने की क्या करने आन्हें यह साल में तो हमने सब फवारे मशीन से किये हैं हमने पिसान को इसके हाष प्रे का एक्स्पोस्वन न हो इसके लिए नया मशीन लाए है एक नई 2 नई पर 100 नया मसीन और पूरा फेत कुछ पर सकते इसे इंट्रोड्यूश किया है मशीन से मालने से ये पराटी की क्वालिटी भी अच्छी है और इसमें जो माल होना ये टाइम पे पचास साथ तो आज अल्रेडी माल तयार है जैसा विराट कोली है इंडिया का वैसा ये विराट है जो दुसरी की धुलाए करता और अपने जो पक्ष है उसको सलामत रखता है उनके वजे से मैंने आज कपास लगाया तो इत्ता फाइदे मेरा सही में बोलता मैं आज मेरे कपास को कम से कम पचास साथ बोंड है बूर्षी नाशक तो इत्ता जोर्दर है वो साप कि एक भी जो बूर्षी है कुछ भी बूर्षी नाएच पॉश्ज नहीं बिलकुल यानि पौस बॉंड अधि बिलकुल इसके और जो गुलाबी बॉंड़ी का जो अटेक है एक भी गुलाबी बॉंड़ी नहीं है इस पे सब लोग आए थे और गाव में के सब लोग आके देखके गए बाकी सब ने नहीं बाप कॉलिटी है पराटी की सब अच्छा है यह सब से अभी तक तो माल अच्छा है इससे जो इंपुट कॉस्ट है जो किसान की वह भी कम हो जाती है है एक एक कर लगर के शेत्र पर भाए खर्चा करता था सबसे पहले डीается दालता था भोनेके टाइम में चोट्जब लूस선 पर एक ब्याग है उसके बाद में यूरिया लादा था जो 4700 पर एक ब्याग ले में उसके बाद में मैंगनेशम और सल्पेट मिक्स करके डालता था जो नव सो रुपई में गिरता था एक एककर का ऐसा टोटल होता था वो तीन हजार का बेरेको अभी ये साल यूपियल ने जो बताया 12, 13, 16 तो वो सिरिफ 1300 रुपई का हो रहा है तो उसमें बाद सिधा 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 दो जार रुपई से बच रहा हो एक एककर में अगले साल हम मशीन से फ़वारेंगे सवरुपई प्रतियक कर उनको देंगे नहीं तो भी ऐसा भ का कम होना भी बहुत ज़रूरी है किसान इसने उत्साहित हैं कि उनको उमीद है कि पिछले साल से पैदावार यहां पर डबल होने वाली है कि युटियल वालों इस साल हमारा गाव जो है वो दत्तक लिया है अभी हर बार तो दत्तक लेंगे नहीं हमारा गाव लेकिन इस बार उनके वज़े से इत्ता फरक गिरा हमने जिन्दगी में ने सोचा था ऐसा कपा साइंगा करके गये साल में जो बॉन रहता था उसके चार पाकाय रहती बॉन इस से एक अच्छी निकलती ठीन- बेकाश निकलती साल में एक भी ऐसी पाकलिय आइसी नहीं हुई कि चारों भी पाकलिय एक नमब मजए आने पूरे फुल गए याने कपाच चुनने को भी याने तक डिककत नहीं गई पिछले साल में कुछ 7-8 प्रती क्विंटल आवडे जाया तक प्रतीक्व इक लिए पिछले साल्वन पंद दालना पड़ा जगा भी नहीं है डालने के लिए दुपट किपट का उत्पन हो गया है क्वालिटी में तो बहुत फरक है इस साल जो बॉंड है वह यह उसका वजन जाड़ा है जो सपेद पना है का पास को बिल्कुल वर्प की जैसा दिक रहा हो का पास भी इता आएंगा जनापा तो पिछले साल से डबल हो गया अंदनीका बहुत जैने चोपट पाचपट फरक गिरेंगा अभी इसाब से खेती आच्छी पीकी तो इसाब से अगले साल लड़के कोई उत्माल डालेंगे शिक्षा के लिए अब ऐसा लग रहा जो जुना कर्ज है वह भी मुखला करने का और कुछ लेने का सोच रहा अभी इस साल अभी फूर्विरर गाड़ी लेने का इच्छा है देखेंग अभी क्या होता है हम गाओं में जाते हैं केट में जाते हैं तो हम लोग बोल सकते हैं जरूर किसान बहुत समझदार है बहुत इंटेलिजन है और रहया टेखनिक सिखने के लिए हमें साथ आयार होता है जैसा आपने देखा पैदावार में काफी बढ़ोतरी हुई है और अब किसान हर साल कपास उगाने की बात कर रहे हैं मेरे इसाब से कपास ना करने से लेकर अब कपास के प्रती इतना उस्साहित होना ही इस पहल की सबसे बड़ी उपलब्दी है और मुझे यकीन है किसान, उद्योकपती और करकार में इनके काम करेंगे तो अपना देश में गरीदी हज जाएगी और ज्राओं में भी प्रस्केविटी आएगी किसान बहुत कुछ है जिनको इनके पहले एकरी पांच क्विंटल या चार क्विंटल आता था कपास और उनका खेत का जो इंपूट लगाने का जो इन्वेस्टमेंट होता था वो भी रिकावर नहीं होता था वो भी मिलता नहीं था लेकिन इस साल अभी ऐसी सिचुएशन कि घर में हमने जाके देखा है तो पूरा कपास से भरा है और दस दस बारा-बारा कुंटल एकरी और वो अच्छा है श्रा चार हजार चालिस तोई था कम कपास और भाव वी कम इस साल में कपास भी ज्यादा और बहो बीज़ेद एखा और मुझे लगता है उनके छेरे में जो हम हाथ से देखते हैं, उनका चेहरा, जो प्रफुलित देखते हैं, वो हमारे लिए बहुत गवर करने वाली बात है, वो हमारे लिए इनुविश्टी के लिए भी है और UPL के लिए है, मुझे लगता है इस से बड़ा और कोई तुफा नहीं हो सकता है।